तो दोस्तों अगर आपने इस जैकेट की कटिंग का वीडियो नहीं देखा है तो उसका मैंने फर्स्ट पार्ट बना रखा है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसके अलावा मैंने इधर आई बटन में भी दे दिया उसका लिंक। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो देखें, तभी आपको इस जैकेट की stitching का वीडियो समझ में आएगा। तो दोस्तों देखते हैं कि इस जैकेट को मैंने किस तरीके से बनाया है।
यहाँ पे ये जो दोनों पीस हैं, इन दोनों पीस को हम यहाँ पे इसके ऊपर रख लेंगे। ये इसके नीचे की साइड में फिजिंग लगी हुई है, उसको एक पीस को हमें उसके अंदर लगाना है, इसके ऊपर हमें यहाँ पे आयरन लगानी है। नीचे की साइड में दोस्तों जो फिजिंग आती है उससे यहाँ पे जब हम इसके अंदर गर्म आयरन लगाएंगे तो उससे यहाँ पे ये कैनवास जो है इसके ऊपर फिक्स जाएगी और इसके ऊपर यहाँ पे चिपक जाएगी। और इसके अंदर हमें यही ध्यान रखना है, नीचे की साइड से जो ये कपड़ा है नीचे की साइड से सीधा है और ये इस साइड से जो कपड़ा है ये यहाँ पे उल्टा है कपड़ा। अब यहाँ पे दोनों साइड में मैंने इस जगह से ये कैनवास चिपका दिए और इन कैनवास को हमें चिपकाते वक्त इस तरीके से अपोजिट साइड में ही रखना है। ये इधर की साइड में ऐसे रखी हुई है तो उस कैनवास को हमें ऐसे ही रखना है ताकि यहाँ पे इस जगह से बराबर जमे, नहीं तो एक ही साइड से हम इन दोनों कैनवास को रेडी कर लेंगे तो यहाँ पे एक ही साइड की कॉलर बन जाएगी। इसलिए मैंने यहाँ पे दोनों साइड का मुँह इधर उधर रखा है। अब जैसे हमने कॉलर रेडी करी हुई है उसी तरीके से ये यहाँ पे जो कफ वाला पीस है इसके अंदर भी हमें यहाँ पे ये कपड़ा है इसके नीचे की साइड में जोड़ लगा के और इस पीस को यहाँ पे रेडी कर लेना है। तो इसको भी हम चिपका लेते हैं। अब यहाँ पे हमने जो कफ के लिए कैनवास कट करी थी इस कपड़े के अंदर जोड़ लगा के और वो कैनवास भी लगा लिए है और इस तरीके से इधर से यहाँ पे ये पलटी लगा दी है और इधर की साइड में अपना ये वर्क है जो वर्क दिखेगा, बैक साइड में यहाँ पे वर्क नहीं रहेगा क्योंकि ये हिस्सा यहाँ पे हाथ पे यहाँ पे आएगा तो ये अगर वर्क यहाँ पे अंदर की साइड में होता तो ये यहाँ पे चुभता, इसीलिए मैंने यहाँ पे इस वर्क को ऊपर की साइड ही रखा है। और इसके अलावा इधर से इसके पास पास में कटिंग करी है और एक इसकी ऐसे पलटी लगा के इधर से मैंने आधा इंच का मार्जिन रखा। अब ये आधा इंच का मार्जिन हमने इसीलिए रखा है ताकि यहाँ पे जब हम इसके अंदर जो स्लीव्स लगाएंगे तो स्लीव्स लगाते वक्त यहाँ पे हमें सल डालना है तो उसके अंदर जो मार्जिन दबेगा वो मार्जिन हमें आधा इंच दबाना है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे ऊपर की साइड में आधा इंच एक्स्ट्रा रखा है मार्जिन को। और सेम इसी तरीके से दूसरे कफ वाले कैनवास को भी मैंने इसके ऊपर चिपका के और इस पीस को भी मैंने रेडी कर लिया है। अब इन दोनों हिस्सों को हम साइड में रख लेते हैं। इसके अलावा हमारे पास जो ये कॉलर है इस कॉलर को हमें रेडी करना है। इसके लिए अपने पास जो ये अस्तर है इस अस्तर को हम इस तरीके से खोलेंगे। एक अस्तर तो हम दूसरी कॉलर में उस वाली में लगाएंगे और एक अस्तर हम इस कॉलर में लगाएंगे। तो इस अस्तर को ऐसे रख के यहाँ पे रख लेंगे। अब हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है तो सिलाई हमें यहाँ से स्टार्ट करके और इधर से घुमा के हमें यहाँ पे एंड करनी है और ये सिलाई हमें बाहर बाहर ही लगानी है। और उसी तरीके से जैसे वो पीस है उसके अंदर भी हमें इसी तरीके से ये सिलाई लगानी है और ये सिलाई भी हमें यहाँ पे बार बार साइड में लगानी है। यहाँ पे भी ये एक किनार वाली सिलाई लगाएंगे और ये सिलाई लगाते वक्त दोस्तों हमें ध्यान रखना है ये कैनवास के ऊपर नहीं लगेगी, बिल्कुल यहाँ पे किनार किनार पे लगेगी। इस कैनवास के जस्ट बिल्कुल पास पास में सिलाई लगेगी। इधर से बाहर की साइड में ये सिलाई लगा दी है। अब हमें यहाँ से आधा इंच का मार्जिन रखना है इधर से और इधर की साइड से एक फुट जितना मार्जिन रखना है ताकि हम यहाँ पे जब उसके अंदर कॉलर लगाएंगे तो हमें यहाँ पे कैनवास को नहीं दबाना पड़े, इसीलिए हम इधर की साइड में भी मार्जिन रखेंगे। अब यहाँ से तो इसके पास पास में कटिंग करेंगे और इधर से एक फुट जितना मार्जिन रखेंगे।
अब सेम इसी तरीके से इस कॉलर को भी कट कर लेते हैं। यहाँ से मैंने ये दोनों कॉलर के यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसकी कटिंग कर ली है। अब हमें यहाँ पे ये जो गोलाई गोलाई है, गोलाई गोलाई में यहाँ पे कट लगाना है ताकि यहाँ से हम जब इसको फोल्ड करें अस्तर को तो यहाँ पे सल नहीं बने। अब इधर से हम इसको, ये जो पीछे की साइड में अस्तर है, अस्तर को इधर बैक साइड में ले आएंगे। यहाँ से हम इसके यहाँ पे एक किनार वाली सिलाई लगा लेते हैं इधर से, इसको ऐसे पीछे पलटी लगा के। यहाँ पे मैं आपको इसको आयरन से जमा के बता देता हूँ। तो ये इस तरीके से इसमें ये पलटी लग जाएगा अस्तर, और ये बाहर की साइड में ये इस तरीके से दिखेगा। तो दोनों पीस को हम इसी तरीके से रेडी कर लेते हैं। दोनों पीस के अंदर मैंने यहाँ पे ये किनार वाली सिलाई लगा के और ये इधर से जो एक्स्ट्रा मार्जिन था उसके ऊपर मैंने इधर से ये सिलाई लगा दी है, ताकि जब हम यहाँ पे इसके अंदर कॉलर लगाएंगे jacket के अंदर तो यहाँ पे ये अस्तर बिखरे नहीं। इसके बाद में हमें यहाँ पे ये जो बैक वाला हिस्सा है इसके अंदर से यहाँ से ये पिन हटा लेते हैं और ये जो फ्रंट वाला हिस्सा है इसको भी ले लेते हैं। यहाँ से ये जो जोड़ लगाना है हमें तो इसके अंदर जोड़ लगा देते हैं और सेम उसी तरीके से जैसे उसके अंदर हमने यहाँ पे जोड़ चिरवा कर दिया था उसी तरीके से यहाँ पे जोड़ लगा, जोड़ का मुंह हमें दोनों साइड में करना है ताकि यहाँ से जोड़ ज़्यादा दिखे नहीं बाहर की तरफ। तो इसके अंदर जोड़ लगा के और इसके पास पास में कटिंग कर लेते हैं हम। यहाँ से इसके नीचे मैंने जोड़ लगा दिया है। यहाँ पे ये जो जोड़ वाला हिस्सा है, जोड़ लगाने के बाद मैं इसको मैंने दोनों साइड में कर दिया, ये इससे यहाँ पे ज़्यादा दिखेगा नहीं। अब हमें यहाँ पे ये जो पिन है, पिन हटा लेनी है सारी। इसके बाद अपने पास ये जो डोरी है, डोरी मैंने बना रखी है। अगर आपके पास इसमें से जो कपड़ा बचे प्लेन, वैसे इसके अंदर प्लेन कपड़ा नहीं है, इसके अंदर वर्क है, इसीलिए मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर की डोरी बना के और इससे मैंने यहाँ पे नाकी बनाई है। तो ये इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे और ऐसे फोल्ड करके टोटल यहाँ पे लगभग इसकी लेंथ है ढाई इंच। यहाँ से लगभग ढाई इंच की यहाँ पे मैंने डोरी को कट करा है। दो ही डोरियाँ लेंगे यहाँ से और यहाँ से इसको ऐसे फोल्ड करके इस जगह हमें यहाँ पे ऐसे लगानी है। एक पीस तो यहाँ पे लगाना है और एक पीस इसके जस्ट नीचे लगाना है। तो दो बटन लगाने हैं हमें यहाँ पे, तो दो नाकियाँ हमें यहाँ पे लगानी है और उसके बाद में सामने वाले हिस्से में हमें यहाँ पे जो कपड़े का बटन बनेगा उसी बटन को यहाँ पे लगाना है। यहाँ पे मैं फ्रंट वाले हिस्से को खोल देता हूँ। यहाँ से ये जो हिस्सा है वो ऐसे रख लेते हैं और इसको ऐसे रखने के बाद यहाँ पे मैं आपको इसको ऐसे लॉक करके बता देता हूँ। ये इस जगह रहेगी, ऐसे पिन से लॉक कर देते हैं। ये यहाँ पे ऐसे रहेगी। एक और नाकी है, इसको भी हमें यहाँ पे इसी तरीके से यहाँ पे लॉक करके रखना है। लगभग दोनों के बीच में यहाँ पे डेढ़ इंच का गैप है। नाकिया हमें इस तरीके से यहाँ पे लगानी है। अब अपने पास ये जो अस्तर है, इस अस्तर को इसके ऊपर पलटी लगाना है। पे हमने इसको बिल्कुल बराबर रखा है और सेम इसी तरीके से ये जो एक और हिस्सा है इसको भी यहाँ पे रखते हैं और इसके ऊपर भी ये अस्तर रख लेते हैं। अब यहाँ पे हमें ये सिलाई यहाँ से स्टार्ट करके इसके नीचे नाकियाँ रखी हुई है, तो यहाँ से स्टार्ट करके इधर से घुमा के और यहाँ तक एंड कर लेनी है। सेम इसी तरीके से ये इधर से सिलाई ले जाके और यहाँ पे इस जगह तक एंड कर लेनी है। एक फुट का जो हमने मार्जिन रखा है उतना ही मार्जिन यहाँ से दबा के दोनों साइड में ये सिलाइयाँ लगानी है। दोनों साइड में मैंने ये एक फुट का गैप देके ये सिलाई लगा दी है। अब हमें यहाँ पे इस जगह से ये जो कोना है, यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग कर लेनी है और इसको ऐसे अंदर की तरफ पलटी लगा देना है।
और यहाँ पे इसको कोने को अच्छे से सेट करेंगे। ये यहाँ पे इस जगह से हमें कोई फोल्डिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब केवल यहाँ से हमें एक फुट जितना गैप देके और इधर से सिलाई लगानी होगी तो इसको हम आयरन से बिल्कुल साफ़ फिनिशिंग कर देंगे और फिर उसके बाद में यहाँ पे एक फुट का गैप देके और सिलाई लगाएंगे। और जैसे इसकी फोल्डिंग करिए उसी तरीके से इस कपड़े को भी यहाँ पे पीछे की तरफ फोल्ड कर लेते हैं अस्तर को। ये यहाँ पे जो मैंने नाकिया लगाई थी तो ये यहाँ पे नाकिया आ गई है इसके अंदर। अब हमें यहाँ पे इस जगह से आयरन लगानी है और आयरन लगाने के बाद में उस पीस के अंदर भी आयरन लगा देंगे और यहाँ पे एक फुट की सिलाई लगा देंगे। आयरन लगाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे चारों तरफ से यहाँ पे सिलाई लगा देंगे ताकि ये यहाँ पे इसके ऊपर अस्तर बिल्कुल बराबर फिक्स हो जाए। अब यहाँ पे मैंने चारों तरफ ये सिलाई लगा दी, इस अस्तर को इसके ऊपर चिपका लिया है। अब इसके बाद में इस जगह से ये जो बैक वाला पीस है इसको हम यहाँ पे रखेंगे इस तरीके से खोल के, और जैसे हमने उसके अंदर ये यहाँ पे अस्तर पलटी लगाया उसी तरीके से इसके ऊपर यहाँ पे रखेंगे और केवल हमें यहाँ पे इस जगह नीचे की साइड सिलाई लगा के और इसको अंदर की तरफ पलटी लगाना है। और फिर उसके बाद में जैसे हमने उसके ऊपर चारों तरफ सिलाई लगा के और इसको अस्तर को फिक्स कर दिया उसी तरीके से इस अस्तर को भी हम यहाँ पे पीछे की तरफ पलटी लगाएंगे ऐसे। इस जगह से यहाँ पे बंद हो जाएगा, सिलाई लग जाएगी। और इसको ऐसे रख के और यहाँ पे भी एक फुट की सिलाई लगा के और इसके ऊपर चारों तरफ सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे मैंने बैक वाले पीस के अंदर भी ये अस्तर चिपका दिया इस जगह से और नीचे की साइड में एक फुट का गैप दे के सिलाई लगा दी है। इसके बाद हमें यहाँ पे ये जो फ्रंट वाला हिस्सा है ऐसे रख के और इस जगह से हमें यहाँ पे ये कॉलर इस तरीके से यहाँ पे रखनी है, बिल्कुल बराबर मिला के रखना है। और यहाँ से हमने एक फुट का गैप दे के ये सिलाई लगा रखी है इस कॉलर के ऊपर, तो उसी सिलाई के ऊपर यहाँ पे सिलाई लगानी है। और सेम इसी तरीके से जैसे हमने ये कॉलर रखी है उसी तरीके से यहाँ पे ये दूसरी कॉलर और रख देते हैं। यहाँ पे ये ध्यान रखना है हमें ये इस जगह से लगभग एक फुट जितना या आधा इंच मार्जिन जितना हमने यहाँ पे इसको बाहर रखना है, क्योंकि यहाँ पे जो मार्जिन था एक्स्ट्रा वो यहाँ पे सिलाई लगने के बाद अंदर की तरफ फोल्ड हो गया। तो यहाँ पे हमने जो इसके बराबर कट करा था तो ये यहाँ पे एक्स्ट्रा मार्जिन है। अब जब हम इस कॉलर को बाहर की तरफ पलटी लगाएंगे तब हम भी इसको ऐसे फोल्ड करके और सिलाई लगा देंगे, लेकिन यहाँ पे अभी इसको इधर से बाहर ही रखना है मार्जिन को, और इधर से भी ये मार्जिन बाहर ही रहेगा। अब हम जैसे इसके अंदर सिलाई लगाएंगे उसी तरीके से इस कॉलर के अंदर भी यहाँ तक ये सिलाई लगा देते हैं। इस जगह मैंने कॉलर पे ये इधर से मैंने सिलाई लगा दी है। ये इस जगह से अपने पास बैक वाला जो पीस है इसके अंदर बीच में नेक का मैं बीच सेंटर बना देता हूँ। इस जगह ये बीच सेंटर है, बीच में मैंने कट लगा दिया। अब हमें यहाँ पे ये इसके ऊपर ये यहाँ से इसको जोड़ना है और उसके अलावा ये एक पीस हमें यहाँ पे इस जगह रखना है और यहाँ पे सिलाई लगानी है। और इस सिलाई को लगाते वक्त यहाँ से इस जगह से मैं लॉक कर देता हूँ इसको। यहाँ से सिलाई लगानी है हमें इस जगह यहाँ पे सिलाई को ला के रोक कर और फिर उसके बाद में यहाँ से इसको ऐसे घुमा कर और यहाँ तक ये सिलाई लगानी है इस जगह तक। ये जहाँ पे मैंने ये कट लगाया है इस जगह तक ये कट लगाया है वहाँ तक सिलाई लगानी है। और सेम इसी तरीके से ये यहाँ से ये जो अगला ये दूसरा वाला शोल्डर का पीस है इसको हम यहाँ पे रखेंगे, कॉलर को यहाँ पे रख के, और जितना मार्जिन इस जगह से ये इतना यहाँ से दबा हुआ है उतना ही मार्जिन यहाँ से दबा के और इस सिलाई को यहाँ से कंटिन्यू करना है। ये इधर से सिलाई को लगा के यहाँ पे एक फुट जितना ही मार्जिन दबाना है और यहाँ से लगा के और इस जगह से जैसे हमने उधर सिलाई लगाई है उसी तरीके से यहाँ से ये सिलाई इस जगह पे एंड कर देंगे। तो ये दोनों सिलाई लगा देता हूँ मैं। इधर से दोस्तों मैंने यहाँ पे ये सिलाई इस जगह तक लगा के और यहाँ से मैंने ये सिलाई लगभग एक इंच पीछे से छोड़ दी है।
ये इधर से यहाँ पे एक इंच पीछे से छोड़िए जहाँ पे बीच सेंटर का निशान लगा हुआ है। ये नेक का जो बैक वाला नेक है इसका ये बीच सेंटर है, ये यहाँ पे आ रहा है। तो यहीं पे हमें इस जगह ये कट लगाना है। ये हमने कट लगा दिया। अब उसके बाद में ये जो दूसरी साइड वाली कॉलर है, इस कॉलर को हमें यहाँ पे इसके ऊपर ऐसे रखना है और ऐसे रख के, और यहाँ पे अब हमें इस जगह सिलाई लगानी है। इस जगह इसके ऊपर सिलाई लगेगी तो इसके अंदर ये सिलाई लगा देते हैं। कॉलर के यहाँ पे मैंने ये सिलाई लगा दी है। अब यहाँ से जो एक्स्ट्रा मार्जिन है उसकी हम कटिंग कर लेते हैं। लगभग आधा इंच तो मार्जिन इसके अंदर हमें रखना है और इसको एक फोल्डिंग हमें इस तरीके से तिरछी करनी है और एक फोल्डिंग इधर से ऐसे तिरछी करनी है और फिर उसके बाद में ऐसे सिलाई लगाएंगे। लेकिन इस सिलाई को लगाने से पहले हमें यहाँ पे एक साइड से और शोल्डर जोड़ना है, तो इसको इस तरीके से खोल देते हैं वापस। और यहाँ से ये जो जोड़ है, जो हमने यहाँ पे कॉलर पे जोड़ लगाया था उसको चिरवा कर देंगे। दोनों साइड में ये जोड़ रहेगा। अब इसके बाद में हमें यहाँ पे इसको ऐसे फोल्ड करके और अब यहाँ से सिलाई वापस कंटिन्यू कर देंगे। ये यहाँ पे बीच सेंटर पे ये सिलाई आ गई है जहाँ पे पीछे नेक था। अब यहाँ से ये सिलाई ऐसे घुमा के और इधर से ये यहाँ पे घुमा के ये यहाँ तक सिलाई लगा देंगे। तो ये यहाँ पे बिल्कुल बराबर आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे ये निशान लगा के ही इस जगह कॉलर वाली सिलाई लगाई थी, इसलिए हमारे पास ये जो शोल्डर है ये बिल्कुल बराबर आ रहा है। यहाँ से ये सिलाई लगाने के बाद में यहाँ से एक सिलाई और लगा देंगे ताकि यहाँ से ये जो शोल्डर वाली सिलाई है ये सिलाई मजबूत हो जाए। मैंने ये शोल्डर पे दो सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पे हम इंटरलॉक कर लेंगे। वैसे हम यहाँ पे इंटरलॉक करने के बाद में यहाँ पे पट्टी भी लगा सकते हैं अगर ज़्यादा बहुत ज़्यादा हैवी वर्क हो और इसके अंदर अगर तारी का वर्क हो तो यहाँ पे गर्दन पे काफ़ी बार ये वर्क चुभने लग जाता है, लेकिन हमें यहाँ पे पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं है, इतना हैवी वर्क नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे इंटरलॉक भी कर लेते हैं हम। शोल्डर पे मैंने यहाँ पे इंटरलॉक कर दी है। जो गोलाई है, गोलाई गोलाई के अंदर मैंने यहाँ पे कट नहीं लगाए थे तो इसके अंदर गोलाई के अंदर कट लगा देते हैं ताकि हम यहाँ पे इस कॉलर को बाहर की तरफ फोल्ड कर सकें। तो यहाँ पे गोलाई में हमने ये इस जगह कट लगा दिया। सेम इसी तरीके से ये दूसरी साइड में जो कॉलर है इसमें भी हम यहाँ पे कट लगा देते हैं, लगा दिए ये यहाँ पे। अब इसको हम यहाँ पे इस तरीके से बाहर की तरफ पलटी लगाएंगे कॉलर को तरीके से, और यहाँ से हम इसकी एक फोल्डिंग ऐसे करके और इधर से ये ऐसे फोल्डिंग कर देंगे और यहाँ पे हम इस जगह तक ऐसे ऐसे क्रॉस में एक सिलाई लगा देंगे जिससे ये यहाँ पे जो मार्जिन है वो बाहर की साइड में दिखेगा नहीं। उसके अलावा हमें यहाँ पे एक फुट का गैप देके इसके ऊपर भी सिलाई लगानी है इस जगह से, और उसके बाद हमें यहाँ पे इसको ऐसे फोल्ड करना है, एक फोल्डिंग ऐसे करनी है और एक फोल्डिंग ऐसे करनी है और ऐसे तिरछा फोल्ड करके और इसको ऐसे पलटी लगा के जब हम यहाँ पे एक फुट की सिलाई लगाएंगे उसी समय यहाँ पे इस सिलाई को नीचे की साइड में लाके और ऐसे लॉक कर देंगे ताकि ये यहाँ पे नीचे की साइड में जो मार्जिन है वो मार्जिन अपना बाहर की साइड दिखे नहीं। और फिर उसके बाद यहाँ पे आगे तक वापस एक फुट का गैप देकर जो हमें सिलाई लगानी है उस सिलाई को लगा देंगे। ये इस जगह से ऐसे पलटी लग जाएगी और यहाँ से ये जो मार्जिन एक्स्ट्रा है उसको हम ऐसे फोल्ड करके और यहाँ पे ये सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे मैंने कॉलर को बाहर की तरफ पलटी लगा के इस जगह ये एक फुट का गैप देके सिलाई लगा दी है। इसके अलावा दोस्तों मैं यहाँ पे बता देता हूँ, बैक साइड से जो मार्जिन था, मार्जिन के यहाँ पे मैंने इस जगह से लॉक कर दिया है तो मार्जिन यहाँ से बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। अब हमें यहाँ पे स्लीव्स को रेडी करना है। स्लीव्स हमें यहाँ पे पफ स्लीव्स बनानी है, तो इसके लिए हमने यहाँ पे ये इस जगह से ये कफ रेडी करा हुआ है, इस सेंटर करेंगे कफ जगह से, और सेम इसी तरीके से इसका भी यहाँ पे ये बीच सेंटर करेंगे। इस सेंटर पे मैंने निशान लगा रखा है, इसको यहाँ पे रखेंगे और इस हिस्से को यहाँ पर रख के और यहाँ पे बीच में जितने भी बारीक सलवट आएगी उतनी सलवट डालनी है बारीक। और सेम इसी तरीके से यहाँ से इस ये जो ये स्लीव्स का हिस्सा है इसको यहाँ पर रख के ये जो बीच में है इसके अंदर भी बारीक सलवट डालेंगे। तो टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक बारीक सलवट आएंगे। और उसी तरीके से जैसे दूसरी स्लीव है उसके अंदर भी हमें यहाँ पे कफ को नीचे रखना है, ये इस तरीके से यहाँ पे इसको सीधा ही रखना है। और उसके बाद में इस स्लीव्स को इसको ऊपर रख के और बीच सेंटर मिला लेना है। यहाँ पे जो मैंने बीच सेंटर पर निशान लगा रखा है उसको मिला लेना है। और उसके बाद में हमें यहाँ पे बारीक बारीक सलवट डाल देनी है। और सेम इसी तरीके से हमें यहाँ पे ऊपर की साइड में भी बारीक सलवट डालनी है। तो इस पफ स्लीव्स को मैं बना के कंप्लीट कर लेता हूँ। अगर आपको इसका पफ स्लीव्स का डिटेल वीडियो देखना है तो उसका वीडियो भी आपको मेरे प्ले लिस्ट में मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों मैंने इसके अंदर ये इस जगह से बारीक बारीक सलवट डाल दी है और ये कफ यहाँ से इस जगह से इसको ऐसे बाहर की तरफ पलटी लगा देंगे इस जगह से, और सारा मार्जिन इसके अंदर की साइड में दब जाएगा। और इसके बाद में यहाँ पे इस जगह किनार वाली सिलाई लगा देंगे, सारा मार्जिन इसके अंदर रहेगा। अब जैसे इसके अंदर सिलाई लगाएंगे उसी तरीके से मैंने यहाँ पे इसके अंदर ये सिलाई लगा रखी है। यहाँ पे मार्जिन ना इधर रहेगा और ना ही यहाँ पे बाहर की तरफ दिखेगा। अब उसके बाद हमें यहाँ पे इसके अंदर बारीक बारीक सलवट डालनी है, ऊपर शोल्डर की ओर यहाँ पे डालनी है स्लीव्स के अंदर। दोस्तों यहाँ पे मैंने इस जगह से एक्स्ट्रा कटिंग नहीं करी थी तो यहाँ पे ये कटिंग मैं भूल गया हूँ। तो यहाँ पे हम इस जगह से इसको वापस सीधा रखेंगे और यहाँ से एक्स्ट्रा जो कटिंग करनी थी हमें आगे वाले हिस्से की, तो उसकी कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पे इसको ऐसे रख के यहाँ से लगभग आधा इंच हमें यहाँ से कटिंग करनी होती है, तो मैंने वो यहाँ पे कटिंग नहीं करी थी तो यहाँ से कटिंग कर लेते हैं। आधा इंच आगे की साइड से एक्स्ट्रा कटेगा, आगे से ये कटिंग कर लिए। अब हमें यहाँ पे jacket को ऐसे खोल लेंगे, इधर से ऐसे खोल के, और यहाँ पे हमें इस स्लीव्स को यहाँ पे रखना है। जो आगे वाला हिस्सा है इसके अंदर, ये आगे वाला हिस्सा है, इस आगे वाले हिस्से को यहाँ पे मिला के रखना है। और उसके बाद में यहाँ तक ये लाके लगभग चार इंच इधर से छोड़ना है और ये यहाँ पे ये बीच सेंटर होगा। ये यहाँ पे जहाँ पे सिलाई लगी हुई है उसका मार्जिन एंड हो रहा है। ये यहाँ पे सिलाई के ऊपर बीच सेंटर नहीं होगा क्योंकि हमने यहाँ पे शोल्डर बैक वाला ऊपर रखा है, तो इससे लगभग आधा इंच पीछे की साइड से बीच सेंटर होगा। ये जो स्लीव्स का बीच सेंटर बना हुआ है, इस बीच सेंटर से ये बीच सेंटर मिलके और यहाँ पे जितना भी बीच में बारीक सलवट आएंगे ये बारीक सलवट डालना है। और सेम इसी तरीके से इधर की साइड से भी लगभग चार इंच नीचे की साइड से छोड़ देंगे और यहाँ पे जो भी सलवट आएंगे वो सलवट यहाँ तक डाल देना है। और उसके बाद में यहाँ पे ये स्लीव्स अपनी लग जाएगी। यहाँ पे शोल्डर पे दोनों तरफ हमें जैसे इस स्लीव्स के अंदर सल डाल रहे हैं वैसे ही इस स्लीव्स के अंदर भी इधर भी हमें बारीक बारीक सलवट डालना है। दोनों स्लीव्स हम यहाँ पे लगा के और इस स्लीव्स के अंदर इंटरलॉक लगा के यहाँ तक इसको रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने दोनों साइड में ये स्लीव्स लगा दी हैं ये इस जगह से, और बारीक बारीक सलवट डाल दिए हैं। और इसका हमें ये ध्यान रखना है जितनी दूरी पर ये सल डाले हैं उतनी ही दूरी पे मैंने यहाँ पे ये सल डाले हैं और सेम गैप रखा है दोनों के बीच में। यहाँ से बी सेंटर मिल रहा है। तो हमें यहाँ पे इसको ऐसे रख के और इसके अंदर मैंने फिटिंग का निशान लगा रखा है, उसके ऊपर सिलाई लगानी है। इस जगह से मैंने यहाँ पे जो मोरी नापी थी, मोरी यहाँ पे इसकी है साढ़े ग्यारह, तो पौने छः इंच का गैप रख के यहाँ से ये सिलाई लगानी है। इस जगह लगभग ये यहाँ पे आएगा निशान, तो यहाँ से ये सिलाई लगा के यहाँ से ये सिलाई यहाँ तक ला के और यहाँ पे ये मैंने फिटिंग का निशान उठा लिया था इधर से, ये यहाँ पे ये फिटिंग का निशान लगा हुआ है।
तो मैंने ये निशान लगा रखा है, इसी के ऊपर हमें यहाँ पे ये सिलाई लगानी है। ये इधर की साइड से ये निशान लगा है और सेम उतना ही मोरी का नाप इधर रखना है और उसके बाद में यहाँ पे हमें इंटरलॉक लगानी है। सिलाई और इंटरलॉक लगाने के बाद में अपना ये jacket रेडी हो जाएगा। यहाँ पे मैंने ये दोनों साइड में ये सिलाई लगा दी है इस जगह से और इंटरलॉक भी लगा दिया है। अब इसके बाद में हमें यहाँ पे इसको इस तरीके से यहाँ पे सिलाई लगा देनी है ताकि ये यहाँ पे जब ये यहाँ से ये इस जगह से कपड़ा यहाँ पे जब हम इसको jacket को सीधा करें तो बाहर की तरफ ये निकला हुआ नहीं दिखे, तो इसीलिए हम यहाँ पे इसको इस तरीके से तिरछा फोल्ड कर देंगे। ये इधर से बिल्कुल भी नहीं दिखेगा बाहर की साइड में। अब हमें यहाँ पे इस jacket को सीधा करके मैं बता देता हूँ, हमें यहाँ पे बटन लगाने हैं। अब यहाँ पे जो हमने ये दो नाकियाँ लगा रखी है, इन नाकियों के यहाँ पे इस जगह नीचे की साइड में हमने यहाँ पे ये बटन बना रखे हैं सेम कपड़े के, ये इस जगह यहाँ पे लग जाएंगे। उसके बाद में ये इस जगह से लॉक हो जाएगा। तो अब मैं यहाँ पे इस पर आयरन लगा के और ये बटन लगा के कंप्लीट करके बता देता हूँ आपको इस jacket को।
यहाँ पे मैंने इस jacket को आयरन लगा के कंप्लीट कर लिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को आप लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मैंने अपने चैनल पे playlist भी बना रखी है, अगर चैनल पे नए हो तो आप जाके एक बार playlist चेक कर सकते हैं। और उसके अलावा दोस्तों मैं और भी नई नई डिजाइनों के वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करता रहूंगा, इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट करके रखें।